हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आज मैं प्रिती देविन चैनल में फिर से एक नई रेशिपी ले करके आई हूँ तो चलिए सुरू करते हैं आज मैं आपको मंचूरियन बनाना सिखाऊंगी जो की पत्ता गोभी से बनेगा तो पत्ता गोभी से बना हुआ मंचूरियन खाने में बहुत टेस्टी होता है और उसे बनाने के लिए सबसे पहले पत्ता गोभी को ग्रेट करना होता है जैसा कि मैं कर रही हूँ अब पत्ता गोवी पूरी तरह से ग्रेट हो चुका है और अब मैं इसमें salt add करूंगी तो ये आपको स्वाद के अनुसार add करना है और salt add करने के बाद इसे अच्छी तरीके से mix कर देना है अब इसे 5 मिनट के लिए rest करने के लिए छोड़ देना है 5 मिनट के बाद ये पत्ता गोवी नमक डालने की वज़ेसे बहुत ही पानी छोड़ देगा और पानी को अच्छे से निचोड करके पत्ता गोवी को अलग कर लेना है जैसा कि मैं कर रही हूँ आप देख सकते हैं बचे हुए पत्ता गोवी को चन्नी से चान लेना है क्योंकि वो हाथ से नेच्छन पाएगा तो ये देखे मैं चन्नी से चान ली हूँ इससे पानी अलग हो गया है और सारा पत्ता गोवी अच्छे से चन के निकल चुका है इसे भी अच्छे से निचोड लूँगी और ये पानी हमें फेकना नहीं है ये बाद में इसी में यूज हो जाएगा इसे मैं किनारे रख देती हूँ और अब हम इसमें सारी चीजे अड़ करेंगे तो सबसे पहले हम इसमें कॉन फ्लॉर अड़ करेंगे और अब मैं इसमें रेड़ चिली पाउडर एड़ करूँगी, तो आप रेड़ चिली पाउडर अपने स्वात के अनुसार एड़ कर सकते हैं, तो ये मैंने half tablespoon red chili powder एड़ किया हैं, और अब मैं इसमें turmeric powder एड़ करूँगी, ये देखिए, ये मैंने one fourth tablespoon turmeric powder एड़ किया हैं, आप इसे skip भी कर सकते हैं, और ये salt add किया है, जो कि स्वात के अनुसार है, इन सारी चीजों को अच्छे से हम mix कर लेंगे, और इसे mix करने के लिए हमें hand का use करना होगा, तो इसे मसलते हुए अच्छे से हमें mix कर लेना है, इसे मसलते time आप पूरीत सफाई का ध्यान रखिए हाथ को अच्छी तरीके से धूल करके तभी मसलिएगा, तो आप देख सकते हैं, सारी चीजे अच्छे से mix हो चुकी हैं, तो अब मैं इन सब के बॉल बना लूँगी, जिससे की ये तलने में आसानी हो, तो फ्रेंट्स बॉल बन के त्यार हो गए हैं, और अब मैं और भी इंग्रीडेंस यूज़ करूंगी, जो है सिमला मिर्च और प्याज, इसे भी मैं फ्राई करूंगी, तो पहले बॉल्स को फ्राई कर लेते हैं, जात मुम् causa da मैं बना खाई करूंगी, घहले जूखीन क के तलने मार खेंगे तलने में पानता हैं, बनी आचाई कि सन्छाई को ग DOTT बॉल्स बनके रेडी हो गए हैं आप देख सकते हैं कि इसके कलर भी चेंज हो गए हैं और बहुत ही अच्छा कलर आया है तो इसी तरह से आपको भी फ्राई करना है अब मैं सारे ओयल निकाल के थोड़े ओयल में सिम्ला मेर्च को फ्राई करूंगी और जब यह थोड़ा फ्राई हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे और प्याज भी फ्राई कर देंगे फ्रेंड्स प्याज फ्राई हो गए हैं अब मैं थोड़ा तेल डाल करके ग्रीन चिली अद्रक लिसन का पेज डाल के अच्छे से भून लूंगी इसे अच्छे से भून जाने के बाद इसमें टोमेटो सॉस रेट चिली सॉस ग्रीन चिली सॉस सब एड़ करके अच्छे से चला लूंगी उसके बाद इसमें सिमला मिर्च और प्याज एड़ करूंगी इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूंगी और इसमें स्वात के अनुसार नमक एड़ करूंगी और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी कुछ देर भून जाने के बाद इसमें मैंने रेडिमेट मंचुरियन मसाले एड मंगाये थे उसे आदे ग्लास पानी में डालके अच्छे से मिक्स कर लूँगी जिससे की लंप्स ना आए ये पानी ठंडा होना चाहिए मिक्स करने के बाद मैं इसे इन सारे इंग्रेडियन्स में एड कर दूँगी और ये देखिए मेरी ग्रेवी बन के तयार है बस एक उबाला जाए तो मैं इसे उतार दूँगी तो फ्रेंड्स हमारी ग्रेवी बन के तयार है इसमें उबाला चुके है अब मैं इसमें बॉल्स को एड कर दूँगी और गैस आफ कर दूँगी बॉल्स को एड करने के बाद ग्रेवी को उबालना बिल्कुल भी नहीं है तो हमारे मंचूरियन्स बन के तयार है अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में बाइ